Hello everyone, my name is Anoop Singh और आप देख रहे हैं सिटी चैनल। इस चैनल पे CNC milling and turning से रिलेटेड वीडियो अपलोड होता रहता है। तो आज आपको मैं बताऊंगा G43 tool length compensation. इससे पहले जितने जी कोड के वीडियो हैं ऑलरेडी अपलोड कर दिए गए हैं चैनल पे, तो आप जाके वीडियो की लिस्ट में देख सकते हैं। ठीक है, तो आज का मेरा टॉपिक है G43 tool length compensation. तो आज आपको मैं बताऊंगा कि VMC machine में टूल लेंथ कंपनसेशन को कैसे यूज किया जाता है, उसका क्या रोल होता है यूज करने का, और चीज़ बताऊंगा जैसे टूल लेंथ मैनुअल कैसे निकालते हैं। मान लीजिए ये प्रीसेटर नहीं है हमारे पास तो हम टूल का लेंथ कैसे काउंट करते हैं वो भी बताऊंगा। प्लस जेड में जेड का ऑफसेट VMC machine पे कैसे लेते हैं। एक कोई दोस्त ने पूछा था कि सर जेड के ऑफसेट कैसे लेते हैं, तो आज उसको भी थोड़ा सा क्लियर कर देंगे। और ये प्रीसेटर का यूज, इसका क्या बेनिफिट है, इसके बारे में लास्ट में डिस्कशन करेंगे। तो आप वीडियो को लास्ट तक देखिए। अगर अच्छा लग रहा है वीडियो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए। अगर इस टॉपिक पे अभी और भी वीडियो चाह रहे हैं तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं, मैं आपके लिए वीडियो बना दूंगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। टूल लेंथ कंपनसेशन, देखिए ये G43 में यूज होता है और एक यहाँ पे आपको दो इमेज दिख रही है, एक ये है एक ये है। इसमें क्या है, ये विदाउट टूल कंपनसेशन है, ये हमारा विथ कंपनसेशन है। यानी इसमें H की वैल्यू जो हमारा G43 होता है उसमें H की वैल्यू पड़ती है, तो इसमें H की वैल्यू यूज की गई है, इसमें विदाउट H की वैल्यू यूज की गई है। मैं आपको इसको आगे दिखाऊंगा थोड़ा सा। तो इसमें देखिए जैसे हम मशीन में डाल देते हैं Z100 plus में, तो इसमें क्या होता है कि मशीन Z100 यानी प्लस में ही काम करेगी। ये प्लस में अपना Z100 के, तो मशीन को पता है कि हम यहाँ तक कि Z100 है, बट जो भी हमारे जो टूल लगे हैं उसका किसी का लेंथ ज़्यादा है किसी का कम है। तो जब हम G43 का यूज नहीं करते हैं तो हमारा अधिकांश एक्सीडेंट होने का संभावना होता है। या तो एक टूल चलाना हो तो कोई दिक्कत नहीं है, अगर दो चार टूल चलाने हैं तो हम चलाने के लिए हमें G43 का यूज करना पड़ता है। तो उसी तरह इसमें आप देख रहे हैं कि Z की वैल्यू यहाँ मशीन में 100 है, बट टूल का अगर मान लीजिए टूल का लेंथ ज़्यादा है तो जैसे हम टूल कॉल करेंगे अगर पार्ट को बनाना हो तो आके एक्सीडेंट हो जाएगा। अगर हम Z की वैल्यू G43 में यूज कर रहे हैं उसमें Z100 डाल दिए तो हमारा क्या होता है कि ये पार्ट से ही दूरी जितनी होती है 100 है, तो ये 100 mm ऊपर ही रुक जाएगा। इसका भी पार्ट की दूरी 100 है, बट क्या है कि इसमें ये टूल छोट बड़ होने के चलते ये देखिए इसकी लेंथ जो भी कटिंग पॉइंट है वो कहीं ज़्यादा है, कहीं कम है, कहीं कम है। बट यहाँ क्या है कि भले टूल लंबे हैं, छोटे हैं, मीडियम है, जो भी है तो इस लेंथ के हैं, बट इनकी जो जेड की लिमिट है वो सबकी बराबर है। तो कंपनसेशन में यूज करने से यही फ़ायदा होता है कि जो भी हमारा पार्ट है, ये मान लीजिए Work piece है, Work piece से जो भी हमारे डिस्टेंस होते हैं सारे टूल के सेम हो जाते हैं, यही हमारे प्रीसेटर से सेट कर दी जाती है, ठीक है। तो चलिए आपको आगे दिखाते हैं। जैसे देखिए इफेक्ट जो भी हमारा है, जैसे effect of tool length compensation, जैसे टूल नंबर 1 2 3 ये तीन टूल हैं, ठीक है। इसका लेंथ 100 है, इसका लेंथ 100 है, इसका लेंथ 100 है, सबका लेंथ 100 है। बट क्या है कि इसमें विदाउट एच की वैल्यू यूज की गई, इसमें सॉरी एच की वैल्यू यूज नहीं की गई है, ये डायरेक्ट है। देखिए जैसे डायरेक्ट है ये आके यहाँ रुक जाए। जैसे इसमें एच की वैल्यू यूज की गई है, एच की वैल्यू H2 यानी टूल नंबर 2, इसमें ऐसा कुछ नहीं है कि एच टूल नंबर 2 है तो एच की वैल्यू 2 ही रहेगा, आप कहीं पे भी डाल सकते हैं, OFFSET में कोई इशू नहीं है। यहाँ आप जितना डाले रहेंगे उतने में आपका टूल का लेंथ का जो OFFSET होगा वहीं उसमें दो होगा तो 2 होगा, 10 होगा तो 10 होगा, 12 हो तो 12 में मिलेगा, ठीक है। और ये देखिए Z15 पे आके मशीन रुक गई है, बट यहाँ Z0 है, मशीन यहाँ भी रुकी है, 0 पे भी नहीं आई। तो ये चीज़ इसमें विदाउट एच वाले में देखने को मिलता है। बट इसमें क्या है कि जितने आप डाल दीजिएगा, जेड में जितना डालिएगा, अगर Work piece को आप टच करा के 0 कर लिए उतने ऊपर रुक जाएगा G43 में। G44 और 49 के बारे में भी आगे बताऊंगा मैं। उसके बाद है देखिए यहाँ पे G54, G90, Z25, यानी ये हमारा Work piece से 25 के डिस्टेंस पे रुका हुआ है और टूल का लेंथ 100 है। और H3 में जो OFFSET इसका ये जो 100 है, ये मेरा ये तो मतलब टूल का लेंथ है, बट जो भी OFFSET आगे आपको बताया जाएगा कि टूल का पूरा लेंथ कैसे निकलता है, ठीक है। और ये G43 यानी टूल हाइट नंबर 3 में, यानी OFFSET नंबर 3 में इसका OFFSET पड़ा हुआ है। देखिए ये पूरा टूल का लेंथ इसमें निकलता है। जैसे अगर हमें टूल का टोटल लेंथ निकालना हो तो कैसे निकालेंगे, इसका लेंथ यहाँ से होता है, जो भी हमारा ये होता है होल्डर BT30, 40 जो भी है, HSK 65 सब अलग अलग होते हैं। उसका जो हमारा स्पिंडल होते हैं उस वहाँ से और जहाँ टूल होता है वो पूरी लेंथ हमारा टूल लेंथ कहलाती है, ठीक है। आगे देख रहे हैं, देखिए जैसे एक ये हमारा टूल लेंथ इसमें दिखाया गया है। जैसे मान लीजिए ये Work piece है, ये सॉरी ये VMC का बेस है, ये Work piece है। अगर इसका जीरो करना है तो स्पिंडल यहाँ लाकर जीरो कर लीजिए। तो ये तो रॉन्ग मेथड है, बट मतलब आपको बताने के लिए मैंने लगा दिया था कि ऐसे ऐसे ये पॉइंट यहाँ से जीरो हो गया इस पॉइंट पे, नहीं तो आप ये स्पिंडल से लेके यहाँ तक जो भी है ये टूल का लेंथ होता है, ठीक है। और ये देखिए जैसे हम आपको बताया कि जेड का ऑफसेट कैसे लेंगे, तो ये तो मैनुअली है। जैसे हम हैंडल मोड में लेकर मशीन को आते हैं, एक टूल के ये Work piece है, जैसे Work piece के नीचे एक पेपर लगा दिए हैं, पेपर को लगाकर और स्पिंडल को घुमाते रहते हैं और पेपर को हिलाते रहते हैं, और जो हमारा फीड होता है जेड का बहुत स्लो कर देते हैं, एक माइक्रोन एक यूनिट में घूमता है वो, तो इसको हिलाते रहेंगे धीरे धीरे। जैसे हमारा इंसर्ट पकड़ लेगा पेपर को और फिर वहाँ पे हम जेड को जीरो करके मेजर कर देते हैं, ठीक है। और देखिए ये सेकंड मेथड है, ये एक प्रेशर है, प्रेशर डायल है, जो कि हमारा मतलब जेड का वैल्यू को इससे भी लिया जाता है। जैसे Work piece पे रख देते हैं, इस पर एक्सीडेंट होने के या टूल टूटने के वियर आउट होने की संभावना कम होती है। इसमें क्या देखिए ये 10 माइक्रोन का डायल है, इसको जैसे Work piece पे मान लीजिए यहाँ पे Work piece है, Work piece के ऊपर इसको रख दिए, Work piece को रख के ये स्प्रिंग लोडेड होता है, इस पर जैसे टूल को टच कराइएगा, जैसे प्रेशर आप 10 माइक्रोन दीजिएगा तो ये इधर आएगा, जैसे आएगा वहाँ आप मेजर कर दीजिए जेड की वैल्यू 0 है। तो एक ये सिस्टम है, सेकंड मेथड है। देखिए ऑटोमेटिक जेड ऑफसेट, ये हमारे प्रीसेटर होते हैं जो कि VMC machine में मिल जाते हैं। जैसे हम का होता है कभी कभी VMC machine पे हमको ऑफसेट जैसे हम निकलवा के लाते हैं प्रीसेटर से, तो वो अगर ना हो तो इससे भी ले सकते हैं। वो क्या होता है कि जैसे मशीन में ये सेट रहते हैं, ये सेंसर से अटैच रहते हैं। जैसे ये VMC machine का टूल इस पॉइंट पे टच होगा, टच होने के बाद ये इसमें से रे निकलेगी और सेंसर उसको एक्सेप्ट करेगा। एक्सेप्ट करने के बाद जो भी ऑफसेट आएगी ऑटोमेटिक अपडेट हो जाता है। और आजकल तो सेंसर से हो गया, जैसे टूल चेंज होता है उस पॉइंट पर आकर सेंसर उसको सेंस कर लेता है कितना ऑफसेट है, वहीं उसको जीरो मान के फिर उसके अकॉर्डिंग हो जाता है, तो मॉडिफिकेशन हो गई है, ठीक है। ये हमारा टूल प्रीसेटर है, इसमें हम टूल की ऑफसेट, हाइट ऑफसेट निकलवाते हैं। ये हमारा टूल का हाइट ऑफसेट निकालता है, टूल का हाइट ऑफसेट निकालता है। और ये हमारा रेडियस डायमीटर भी बताता है कि टूल का कितना डायमीटर है, टूल का रेडियस कितना है, और टूल का रन आउट भी बताता है कि इस टूल में कितने रन आउट है। तो ये प्रीसेटर से ये तीन फायदे हमको मिल जाते हैं देखने को। इसमें आपका जेड और एक्स, जैसे हम जेड का ही हम वैल्यू डालते हैं मशीन में, ठीक है। तो उसके बाद आपको मैं बता दूं, ये थोड़ा सा नोट्स लिख रखा था, ये G43 होते हैं TOOL LENGTH COMPENSATION, ये प्लस डायरेक्शन के लिए होता है, और माइनस जैसे नीचे से ऊपर जाने के लिए होता है तो G44 का यूज किया जाता है, ये माइनस डायरेक्शन के लिए होता है और इनको कैंसिल करने के लिए होता है G49, ठीक है। तो अगर आप इसको चाह रहे हैं कि हम G43H के वीडियो बनाऊं माइक्रो प्रोग्राम में या प्रोग्राम में, तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं जिनको चाहिए। अगर ज़्यादा कमेंट आएगी तो हम इसके ऊपर वीडियो बना देंगे बहुत जल्दी। और तो आपको अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। और मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। और आपको जो भी डाउट हो वो मेरे से आप क्लियर कर सकते हैं, आप कमेंट कर सकते हैं और मैं उसके ऊपर अगर आपको बताना चाहूँ तो बता सकता हूँ कमेंट में, नहीं तो उसके ऊपर एक मैं वीडियो बना सकता हूँ। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching video.